स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो CameraTuesday में। आज हम लोग बात करेंगे Fujifilm X-T200 के बारे में। तो आइए समझते हैं, इसका प्राइस अभी रिसेंटली बहुत ड्रॉप हुआ है तो इसी बारे में बात करते हैं। यह है कि Entry level A P S C camera, यानी कि जैसे कि आपका Nikon D thirty, three thousand series का जो कैमराज हो गए और जैसे कैनन के सीरीज़ में एट हंड्रेड डी हो गया, ये सब के कैटेगरी में आता है, ए पी एस सी सेंसर का है। और ये 24 मेगापिक्सल सेंसर दिया गया है फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग के साथ। याद रखिए एक्स टी वन हंड्रेड मत खरीद लीजिएगा, क्योंकि एक्स टी वन हंड्रेड में फोर के वीडियो जो है, लिखा तो है फोर के, लेकिन वो फिफ्टीन फ्रेम पर सेकंड है, थर्टी भी नहीं है, ट्वेंटी फोर भी नहीं है। तो वो वीडियो नहीं, कह, क्यों कह रहे हैं, जिफ है वो, वो एक्सेक्टली, तो वही समझ लीजिए। और इसमें X C fifteen to forty five millimetre lens दिया जाता है। और इसका तिगड़म बात यह है कि ये एक पावर जूम लेंस मिलता है। प्लीज़ ध्यान दे लीजिएगा जब आप खरीदने की पावर जूम लिखा हुआ है कि नहीं, क्योंकि पावर जूम वाला अगर आपको मिलता है किट जो है, उसका मतलब होता है कि आप इलेक्ट्रॉनिकली जूम लेंस को जूम इन और जूम आउट कर सकते हैं। फोकस तो कर ही सकते हैं, लेकिन जूम इन और जूम आउट भी कर सकते हैं। और इसमें, अ, फूजी का आर्टिकुलेटेड एलसीडी लगा जो कि काफ़ी अच्छा है, काफ़ी वाइड है, टच स्क्रीन भी काफ़ी अच्छा दिया है। और इसका दाम जिस टाइम मैं ये वीडियो बना रहा हूँ फिफ्टी थाउजेंड तक उतर चुका है मार्केट में। और यूएस में भी अगर स्टार्ट हुआ था सात सौ डॉलर से, तो अभी छः सौ पचास तक उतर चुका है, उससे भी नीचे में मिल ही जा रहा है लोगों को। तो ये एक समझिए लो बजट में मतलब गाड़ी खोला, और मैं जो आपको बता रहा हूँ किट लेंस के साथ, मतलब आप पचास हज़ार दिए, आपके पास एक इक्विपमेंट आ गया है जो काम कर सकता है। तो उसी पर आज हम लोग बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Photography के बारे में, क्या समझते हैं। तो यहाँ पे समझिए, अगर आपको फूजी के कलर्स पसंद हैं, आप अच्छे से दिल खोल के इसको खरीदिए, आराम से आप खुश रहेंगे, एंजॉय करेंगे, मज़ा आने वाला है, आपको उस पर कोई दिक्कत नहीं है। ऑटो फोकस कैसा है, 2010 के बाद से जितने camera बन रहे हैं सब में ऑटो फोकस अच्छा है। 2015 के बाद से जो बन रहा है उसमें आपको कभी डाउट नहीं होता। ये camera अब बस हम लोग उस जगह पे आ गए जहाँ पूछते हैं कितना अच्छा ऑटो फोकस है। तो ये फेस ऑटो फोकस है जो कि बहुत पहले से आ रहा था, और इसमें आई ऑटो फोकस भी है, जैसे कि सोनी, कैनन और ये सब में अब आने लगे हैं, तो काफ़ी अच्छा है, आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली। I S O performance कैसा है, ये बात ज़रूर समझिए कि ये है एक ए पी एस सी सेंसर, तो उसके हिसाब से ही अच्छा है। मतलब एक लिमिट होता है, ए पी एस सी और फुल फ्रेम के बीच में कंपैरिजन किया है, सरफेस एरिया के चलते A P I S O performance में फ़र्क पड़ता है। दूसरा डायनेमिक रेंज भी काफ़ी अच्छा है, इसकी जो प्रोसेसिंग होती है सेंसर के साथ वो काफ़ी अच्छा है। तो Photography के मामले में आपको बस अगर मान लीजिए कुछ ऐसा लेने के यार मेरे को लिया है सिर्फ Photography करना है, ये camera बाकायदा आपको एक अच्छा एक यूनिक देगा। मैं कई बार बोलता हूँ काफ़ी लोगों को नाइकॉन और, अ, कैनन लेने का मन नहीं करता क्योंकि सब एक जैसा दिखता है। और मैं बॉडी की बात कर रहा हूँ ना कि मतलब आउटपुट की बात नहीं कर रहा हूँ, बॉडी का मतलब आप इंजीनियर हो, आप नर्ड हो या आप फोटोग्राफर, तो आप तो दूर से ही बता दोगे वो नाइकॉन है वो कैनन है, लेकिन आम पब्लिक को क्या दिखता है भैया ये वो काला डब्बा लटकाया हुआ अपने गर्दन में, ये थोड़ा सा एक यूनिक फील देता है, तो वो काफ़ी लोगों को पसंद होता है, थोड़ा सा एक यूनिकनेस अपने पास रखना चाहते हैं। तो Photography के मामले में, ऑटो फोकस के मामले में, I S O performance, dynamic range, आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला है।
अब बात करते हैं वीडियो के मामले में। तो वीडियो के मामले में फोर के थर्टी कर दिया, जो उस पुराने वाले से बहुत इंप्रूवमेंट है, और फुल एच डी ये hundred and twenty frame per second तक रिकॉर्डिंग कर सकता है, तो काफ़ी अच्छा है। और प्लस इसमें ये दिया गया डिजिटल गिम्बल दिया गया है, यानी कि ये जायरोस्कोप जो इसके अंदर लगाया हुआ उसका इलेक्ट्रॉनिक डेटा लेता है, सेंसर में क्रॉप कर देता है, और जो आपका camera मूव करता है उसका काउंटर मूवमेंट वो सेंसर में करता है। इसी तरह से आपका ये स्टेबलाइज किया जाता है। गोप्रो ये सब बहुत सक्सेसफुल technology है और आजकल आपका मोबाइल वीडियो सब में भी आने लगा है, तो ये इसमें दे रहे हैं। लेकिन एक बात ज़रूर ध्यान रखें, इसमें दो साइड इफेक्ट आपको आएगा। पहला, आपका फोर के गायब हो जाएगा और आपको बहुत भरपुष्ट क्रॉप करना पड़ेगा। पहले ये क्रॉप सेंसर है, क्रॉप के अंदर क्रॉप हो जाएगा, तो ये बात ध्यान रखें। अगर आप डिजिटल गिम्बल के लिए खरीद रहे हैं तो प्लीज़ समझ लीजिए आपके जितने लेंसेज खरीदने होंगे वो अल्ट्रा वाइड से ऊपर वाले होने चाहिए, नहीं तो आपको थोड़ा सा जोर के झटका लग जाएगा। प्लस वीडियो बनाने में मतलब इन्होंने पिछले वाले में थोड़ा सा जोक कर दिया था कि 2.5 पॉइंट mm का जैक दे दिए थे, जो कि किस में यूज़ होता है, तो इस बार सुधार दिया, 3.5 mm का जैक है, यानी आप आराम से नॉर्मल माइक्रोफोन लगा सकते हैं। एक बात ज़रूर याद रखें कि इसका माइक्रोफोन का जो एम्पेयर है अंदर, मतलब जो एम्पलीफायर है वो अच्छा नहीं है, तो प्लीज़ ऐसा माइक्रोफोन इस्तेमाल करें जो हॉट हो, जिसका सिग्नल जो गर्म आता हो, तब इसमें आप सिग्नल काफ़ी नीचे कर सकते हैं ताकि इसका प्री एम्पलीफायर ज़्यादा काम ना करे, तो आपको सिग्नल अच्छा आएगा। तो ये बात थोड़ा ध्यान रखिएगा। हॉट माइक्रोफोन बम बम, ठंडा माइक्रोफोन है आपका जिसको काफ़ी एम्पलीफिकेशन की ज़रूरत रहता है, तो ये आपको थोड़ा सा तकलीफ देने वाला है। और मतलब हेडफोन जैक भी दे दे रहे हैं, और प्लस इस बार सुन लिए लोगों का कि भैया आप हेडफोन जैक दे रहे हो लेकिन हमको यू एस बी सी का डोंगल खरीदना पड़ता है। यू एस बी सी का डोंगल में इतने फॉर्मेट्स हैं, इतने प्रोप्राइटरी हुआ लगा हुआ है कि कोई गारंटी नहीं लेता कि ये लेंगे लगाएंगे चलेगा कि नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। तो इस बार बॉक्स में ही आपको दे दे रहे हैं, तो आप हेडफोन मॉनिटरिंग का काम भी कर सकते हो, जो कि काफ़ी रेयर है इस दाम में एक वीडियो camera जिसमें अच्छा से माइक लग सकता हो और अच्छा से हेडफोन हो, बहुत कम camera ये काफ़ी अच्छे से करने देता है। लेकिन इसे वीडियो के लिए कतई ना खरीदें क्योंकि इसमें वीडियो रिकॉर्डिंग का लिमिट है, खास करके फिफ्टीन, मतलब फोर के अगर आप छुए तो फिफ्टीन मिनट का कर देता है। आप बोले फिफ्टीन मिनट में काम हो जाता है। बात है कोई भी यूट्यूब वीडियो भी अगर आप मान लीजिए देख लेते हैं, जैसे मेरा ही वीडियो, तो कभी आ, मतलब अगर पंद्रह मिनट का देख रहे हैं तो उससे एक दो मिनट आगे पीछे काफ़ी चीज़ रहता है, और जो लोग काफ़ी लंबा टेक्स करते हैं उनके लिए तो सीधा रिजेक्शन हो जाएगा। और प्लस गुस्सा यार कि फिफ्टीन मिनट क्यों है, मतलब काफ़ी लोगों को ओवर हीटिंग के कारण मतलब नोटिफिकेशन आ जाता है, काफ़ी लोगों को होता है भैया फिफ्टीन मिनट का लिमिट शायद इसलिए कि फैट फाइल इस्तेमाल करें, लेकिन कुछ भी होने पर मतलब एक रिसेंट camera जो ट्वेंटी ट्वेंटी के जनवरी में अनाउंस किया गया और अब मार्केट में आने लगा है, उसके लिए पंद्रह मिनट का लिमिट सही नहीं है। और प्लस फुल एच डी में आप सोचेंगे चलो यार मेरे को फोर के नहीं चाहिए, मुझे वो गिम्बल वाला चाहिए, फुल एच डी अच्छा हो, ये बात समझ लीजिए फुल एच डी में भी थर्टी मिनट का लिमिट है, जो कि लॉ हटे हुए काफ़ी टाइम हो चुका है। तो इसी कारण से वीडियो अगर आप लेना चाहते हैं इस पर हाथ ना लगाएं, एकदम समझिए। Photography आप दिल खुश रहेंगे, आप इंजॉय करने वाले, बम बम रहने वाले हैं। वीडियो में हाथ लगाएंगे आपको तुरंत खुजली होने लगेगी भाई मैंने क्या कर दिया, क्योंकि और हाँ मान लीजिए अगर आपका ऐसा नहीं मेरे को कुछ ही सेकंड्स के क्लिप चाहिए तो ये काम कर सकता है, लेकिन मत एक्सपेक्ट कीजिए आपको टेन बिट मिलने वाला है, बहुत ज़्यादा हुआ मिलने वाला है। और प्लस जो बहुत एडवांस मतलब फूजी के प्रोफाइल्स हैं, लट्स हैं, जो उसके मतलब पिक्चर प्रोफाइल्स हैं, वो सब इसमें नहीं है। तो एक बार थोड़ा ज़रूर ध्यान से वीडियो के मामले में आप ब्रेक लगा लीजिए, Photography चाहिए एंजॉय मारिए, वीडियो चाहिए ब्रेक लगा लीजिए।
अब एक बात, इसको कोई भी आप पचास साठ हज़ार का इक्विपमेंट ले रहे हैं तो घूम फिर और फिर आने वाले टाइम में आप और लेंसेज लेंगे, तभी तो आप इंटरचेंजेबल लेंस camera खरीद रहे हैं। तो एक चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है, किसी भी चीज़ का दाम या किसी भी चीज़ की कैपेबिलिटी उसके Competition में नापा जाता है कि Competition क्या दे रहा है, तुम क्या दे रहे हो। तो यहाँ पे एक चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है, ये camera आपको जेन्युइनली अगर आप एंथुजियास्ट है कि मतलब मैं Photography करता हूँ, मेरी रोज़ी रोटी नहीं आती, लेकिन आ, मतलब मैं इंजॉय करता हूँ, मुझे Photography में इंटरेस्ट है, काफ़ी मज़ा ले सकते हैं। और हॉबीस्ट के तौर पर आप हॉबी के तौर पर कर रहे हैं तो भी बहुत कर सकते हैं। लेकिन आपको इसमें एक चीज़ देखने को मिलेगा, आप कभी नोटिस किए, हर कोई कहता है फूजी का camera सबसे बेस्ट है, लेकिन आपको कोई भी कोई भी स्पोर्ट्स इवेंट हो, चाहे वो ओलंपिक्स हो, चाहे वो क्रिकेट हो, चाहे वो फुटबॉल हो, चाहे वो पार्लियामेंट का जो लोग स्क्रीन कैप्चर कर रहे हैं, कोई भी मतलब न्यूज़ गैदरिंग सिस्टम हो, सब में आपको फूजी कम देखने को मिलेगा या लगभग ज़ीरो ना के बराबर देखने को मिलेगा। ऐसा क्यों है? मैं इसको पहले बनाया था वाई नो टू फूजी, लेकिन मैं उसमें अपने विचारों को अच्छे से नहीं सामने ला पाया। इस बार मैं कोशिश करूँगा थोड़ा दूसरे तरीके से। Does not have system diversity, यानी कि आप अगर सोनी के फुल फ्रेम में जाते हैं तो आपके पास ऑप्शंस मिलते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे आप अगर सोनी का नाइन सीरीज़ लेते हैं, ए नाइन सीरीज़ लेते हैं, तो ये सेंसर बनाया जाता है फास्टेस्ट होने के लिए। इसका एक काम है फास्ट एक्शन को कैप्चर करने का। ये डेडिकेटेड इक्विपमेंट है, एक चीज़ को संभालेगा। फिर आते हैं सेवन आर में, ये है हाई मेगापिक्सल। जैसे कि मान लीजिए आप मैक्रो Photography करते हैं, प्रोडक्ट Photography करते हैं, लैंडस्केप Photography करते हैं, आपको चाहिए बम बम रेजोल्यूशन। आर सीरीज बोलेगा तुम हमारे पास आओ, हम संभाल लेंगे, सिक्सटी मेगापिक्सल तक दे देंगे। फिर आप चलते हैं ए सेवन एस नॉर्मल थ्री वाले में, ये है लो बजट में कि मतलब बहुत ज़्यादा हम आपसे चार्ज नहीं करेंगे, लेकिन आपको जितना अच्छा technology देना है दे सकते हैं। फिर आप आते हैं ए सेवन एस में, ए सेवन एस है, हम आपको बहुत कम मेगापिक्सल देंगे, ट्वेल्व मेगापिक्सल देंगे, जो कि ट्वेंटी ट्वेंटी में सब लोग ट्वेल्व मेगापिक्सल बहुत कम हो गया, लेकिन आप गदगद वीडियो परफॉर्मेंस मिल रहा है। तो समझे डाइवर्सिटी है, अलग अलग इक्विपमेंट अलग अलग। और अगर आप बोलेंगे तो फूजी के पास भी तो बहुत बड़ा लिस्ट है, बात है उसमें डाइवर्सिटी नहीं है, क्योंकि सब के सब घुमा फिरा के twenty four megapixel, twenty six megapixel घुमा फिरा के सब एक ही जगह पे रह रहे हैं। और उस केसेस में, और चूँकि सेंसर का साइज भी कम बेसी नहीं हो सकता, वो लिमिटेड हो गया है, तो इसका साइड इफेक्ट होता है कि उनका अगर ऐसा रहता है कि एक सबसे चीपेस्ट, मतलब इससे नीचे हम नहीं उतार सकते था, ठीक है, एक चीप हो गया, एक हो गया कि बेस्ट कॉम्प्रोमाइज़, मतलब बहुत कम भी नहीं बहुत ज़्यादा भी नहीं, और एक हो गया दी बेस्ट, जो मतलब इससे ऊपर हम आपको नहीं दे सकते। तो ऐसा अगर करते तो ठीक है, इनका लाइनअप में सेंस बनता। अभी इनका लाइनअप सब बस हौच-पौच है, मतलब थोड़ा सा पैसा दो, थोड़ा सा और पैसा दो, थोड़ा सा और पैसा दो, मतलब जो इनका प्रोडक्ट सेगमेंटेशन किया गया है वो बहुत ज़्यादा है। और अगर ऐसा होता कि इनका सेंसर आता है ए पी एस सी में, जैसे मान लीजिए एक सौ चार आठ मेगा पिक्सल, जो कि आजकल मोबाइल फ़ोन के सेंसर में आता है, और प्लस बड़े सेंसर में बात करें तो सबसे भयानक सेंसर आपको कहिए एटी मेगा पिक्सल के आसपास का इसमें इस्तेमाल हो रहा है, ब्लैक मैजिक का जो ट्वेल्व के वीडियो camera है। तो ऐसा नहीं कि सेंसर आते नहीं है इस साइज़ में जो हाई रेजोल्यूशन, लेकिन दे नहीं रहे हैं। तो हिसाब ये बनता है कि प्रोडक्ट डाइवर्सिटी, मतलब मैंने इसमें इन्वेस्ट किया, ये सिस्टम मुझे क्या क्या करने दे सकता है, वो काफ़ी लिमिटेड है। इसलिए प्रोफेशनल जिनको वर्कफोर्स को देना कि नहीं मैं यहाँ इतने सारे लोगों को काम करने पर लगा दूँ, उन लोगों के लिए उतना सूट नहीं करता। इसीलिए आप कई बार सुने फूजी छोटी कंपनी, क्यों छोटी कंपनी अगर इतना अच्छा प्रोडक्ट बनाए, वही डाइवर्सिटी नहीं है। जैसे कि एक होता है ना, मैं अलग अलग औजार अलग अलग चीज़ के लिए, वैसा न होने के चलते काफ़ी लोग इसको नहीं प्रेफर करते। और प्लस इसका इकोसिस्टम इसी का साइड इफेक्ट के चलते छोटा है, यानी कि आपको कितने लेंसेज मिल रहे हैं उसको आप किसी भी और सिस्टम, चाहे वो नाइकॉन हो, चाहे वो कैनन हो, चाहे वो सोनी हो, के कंपेयर में करेंगे आपको छोटा लगने वाला। तो बोले उसे क्या फ़र्क पड़ता है। एग्जाम्पल लीजिए, आपके पास एक क्लाइंट आता है कि मेरे पास एक घड़ी है, इसका आपको माइक्रो Photography करना है, आपको वो कम से कम एक सौ मेगा पिक्सल में करके देना पड़ेगा। इसीलिए फूजी, फूजी को पता है कि वो उनका सिस्टम लिमिटेड है, तो एक काम किया, फुल फ्रेम में ना आके सीधे ऊपर चले गए मीडियम फॉर्मेट। वो सीधे बोलेंगे, अगर आप फूजी के पास ये बात रखते हैं कि मुझे प्रोडक्ट Photography, वो सीधे बोले भैया हमारा जी एफ एक्स खरीद लो, तो वही समझे। सोनी वो सब ऐसा नहीं बोलता, सोनी सीधे बोले भैया आप हमारा आर ले लो, आपका जितना लेंस में आपने इन्वेस्टमेंट किया चलेगा, और प्लस तो बैटरी भी आपको नहीं बदलना पड़ेगा। आपका जैसे मान लीजिए सारा सेट ले लिया है, जो कि मान लीजिए वेडिंग वाले करने लगे हैं कि आर सीरीज से वेडिंग की Photography होती है, एस सीरीज से वीडियोग्राफी होती है, आराम से दोनों पार्टी में एक ही बैटरी लगता है, एक ही लेंस लगता है, मतलब कोई टेंशन ही नहीं है। प्लस आप कैनन में भी जाइए, कैनन तो इतना अच्छा कर लिया कि कैनन का आर सीरीज अभी तक सिर्फ और सिर्फ फुल फ्रेम बना रहे हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है। यानी कि आप आर का लेंस खरीदेंगे, आर का camera खरीदेंगे, कोई टेंशन नहीं। और प्लस बहुत कम दाम में फुल फ्रेम ये उतार दे रहा है, अस्सी हज़ार में फुल फ्रेम दे दे रहा है, जो कि आप बहुत लंबे टाइम तक एक्सटेंड कर सकते हैं। और फुल फ्रेम सौ साल से चले आ रहा है, सौ साल क्या डेढ़ सौ साल हो गया है उसका ऑलमोस्ट। उसका फ़ायदा ये होता है कि उस पर खूब सारे मैन्युफैक्चर्स हैं, खूब रिफाइंड है उसका लेंसेज, खूब आउटपुट जो आता है जेन्युइनली अच्छा लगता है। और प्लस उसमें भी आर फाइव और आर सिक्स में ज़मीन आसमान का अंतर है, दोनों प्रो है, लेकिन एक आपको फोकस कर रहा है कि कम बजट में हम आपको जितना दे सकते देते हैं, एक है कि आपके पास बजट की कोई समस्या नहीं है, आप ये खरीद लो, और अगर बजट बहुत ज़्यादा टाइट है तो आर पी ले लो। तो समझ रहे हैं, एक डाइवर्सिटी है इनके पाइपलाइंस पे, प्रोडक्ट सीरीज़ में। ये डाइवर्सिटी कम होने के चलते इकोसिस्टम छोटा पड़ जाता है, उसके चलते काफ़ी लोग हाथ नहीं लगाते। और फिर उसका साइड इफेक्ट बन जाता है कि उसका कम है तो बहुत कम कंपनी बोलती है भैया हम इसमें लेंस कैसे क्यों बनाएं, तो ऑटो फोकस हटा के मैनुअल लेंसेज आपको फूजी के लिए खूब सारे मिल रहे हैं। प्लस वो सब इंडिया में खरीदने में आपको काफ़ी दिक्कत होने वाला है, तो limited after sale support India में आपको देखने को मिल सकता है। यही सब कारण से, ये सब ऑप्शन नहीं है, ऑप्शनल नहीं है, कारण है, फिजिकल कारण है, इसीलिए फूजी ऐसा नहीं है कि पैसा छाप रहे हैं हर जगह जाओ ये आपको फूजी ही देखने को मिलेगा। कारण यही है कि इनका डाइवर्सिटी काफ़ी कम है। हॉबीस्ट के लिए, इंथुजियास्ट के लिए बम बम है, लेकिन जो लोग मतलब बड़े, जैसे पता है आपको वेडिंग के केस में लोग आराम से ऐसा कर सकते हैं कि भैया तुम आर फाइव से Photography करो और आर सिक्स से वीडियोग्राफी करो, या एक काम करो आर पी को हम लोग बैकअप के तौर पर रखते हैं, मान लीजिए किसी का camera उड़ गया या कुछ कुछ भी होता है, लोगों को करना पड़ता है, वो कर सकते हैं। तो समझे पाइपलाइन बहुत अच्छा है बाकी सारे कंपनी का। उस कंपेयर में अगर आप फूजी देखें तो फूजी के पास मॉडल खूब है, एक्स टी है, X T three, X T four ये है, फिर एक्स टी थर्टी है, फोर्टी है, वो सब भी सीरीज़ है। फिर एक्स टी से नीचे आ जाइए तो आपका अराउंड ये वन हंड्रेड, टू हंड्रेड है, बहुत सारा सीरीज़ है, लेकिन उतना है ही नहीं, वही चौबीस मेगा पिक्सल, मतलब वही इसी कारण से आ, मतलब फूजी का आपको वो मार्केट कैप्चर नहीं देखने को मिलेगा जो आपको बाकी सारे बड़े मैन्युफैक्चर में देखने को मिल जाएगा। तो इसी कारण से फूजी को लेने से पहले अपने आप को समझ लीजिए। अगर आपको Photography चाहिए तो ये काफ़ी अच्छा है, और लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मैं आज इसमें इन्वेस्ट करता हूँ कल आगे ग्रो करूँगा, तो ये आपको काफ़ी जोर से लटका सकता है। सावधानी बरतें, लेंस के दाम पहले देख लें। अगर आप खुश हैं उससे बम बम इंजॉय कीजिए, नहीं खुश हैं खर्च करने से पहले थोड़ा ब्रेक लगा लीजिए।
तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन फूजी camera के बारे में, एफ टू हंड्रेड के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा हो, कुछ सीखने मिला हो, कुछ समझ में आया हो। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक कर सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट की जवाब देने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जान के मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।